Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. So friends, I am Neha Sethi and welcome to Share Market with Neha Sethi. Friends, बात करेंगे yamini investment share के बारे में। एक penny stock है फाइनेंस सेक्टर का, लोन्स का काम करती है, investment का काम करती है। बट क्या आपको इस penny stock में भी इस टाइम पे investment करनी चाहिए या आपको कब तक वेट करना चाहिए, तो इस वीडियो में पूरा डिस्कस करेंगे। मैं आपको बताना चाहूँगी कि जब भी आपको penny stock में investment करना है, पहला पॉइंट आपको डेप्ट ज़रूर चेक करना है एंड सेकंड आपको promoters holding, F I I, D I I holding ज़रूर चेक करनी है। इससे आपको पता लगता है कि कंपनी कितनी स्ट्रॉन्ग है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो इस शेयर में प्रमोटर्स होल्डिंग है वो सिर्फ 9% है और ऐसा माना जा रहा है कि उसमें से 8% भी सेल कर दी है प्रमोटर्स ने। तो ये जो सेल हुई है ये आपको इनके क्यू फोर के रिजल्ट आने के बाद पता लगेगा कि इन्होंने 8% सेल करी है या नहीं करी। इसके अलावा 93% पब्लिक की होल्डिंग है। फ्रेंड्स, अभी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग्स भी नहीं हुई है क्यू फोर के रिजल्ट के रिगार्डिंग। तो वैसे डेप्ट की बात करें तो कंपनी के पास कोई डेप्ट नहीं है, कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है। करंट प्राइस चल रहा है 1.75, थोड़े दिनों से गिरावट चल रही है। लास्ट सेशन में एक लोअर सर्किट भी देखने को मिला है। जो अभी तक हाई बनाया है वो है तीन रुपये छः पैसे, जो जनवरी में बनाया था, लेकिन उसके बाद से कंपनी नीचे ही है। फ्रेंड, वन मंथ में पॉजिटिव रिटर्न दिया है 13% का, लेकिन वन वीक में नेगेटिव रिटर्न दिया है 5.5% का। फ्रेंड्स, लास्ट डे में वॉल्यूम अच्छा खासा दिखा है 70 लाख का, लेकिन अभी मेरी मानो अगर तो यही एडवाइस है कि अभी इनका क्यू फोर का रिजल्ट आने दो, उसके बाद आपको प्रमोटर्स होल्डिंग वाली पिक्चर क्लियर हो जाए तब आपको इसमें investment करना चाहिए, और उससे पहले आपको इसमें होल्ड करना, आपको रुकना चाहिए। पहले आपको इसके क्यू फोर के रिजल्ट आने देने चाहिए, तभी अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं फ्रेंड्स तभी लीजिए, बिकॉज आपको, अ, ऐसा माना जा रहा है कि प्रमोटर्स ने 8% होल्डिंग अभी बेची है। ये पिक्चर क्लियर होगी क्यू फोर के रिजल्ट के बाद। रिजर्व्स कंपनी के पास अच्छे पड़े हैं 14 करोड़ के, डेप्ट नहीं है कंपनी के पास। रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू में लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन थोड़ी गिरावट हुई थी, लेकिन प्रॉफिट बढ़ा है, प्रॉफिट लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन बढ़ा है फ्रेंड्स। तो फंडामेंटली कंपनी वैसे स्ट्रॉन्ग है, एनालिस्ट तो इसको सजेस्ट कर रहे हैं बाय करने की, बट मेरे अकॉर्डिंग तो आपको अभी इसका क्यू फोर के रिजल्ट आने तक वेट करना चाहिए। अगर क्यू फोर का रिजल्ट आता है, अच्छा आता है, तो फ्रेंड्स आप इसमें तब investment कर सकते हैं, बिकॉज प्रमोटर्स होल्डिंग की पिक्चर क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। Friends, if you have any query related to this share और with any other share, you can ask me on the comment box. And अगर आपने चैनल को किया है फर्स्ट टाइम विजिट तो फ्रेंड्स प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल बटन को प्रेस जरूर कर देना, बिकॉज कोई भी update related to this share और एनी शेयर अगर आता है तो मैं उसकी वीडियो ज़रूर बताती हूँ, सो दैट आप अपडेटेड रहे। बिकॉज फ्रेंड्स, अगर आप अपने portfolio में आपने किसी भी शेयर को ऐड कर रखा है तो आपको उसके बारे में अपडेट रहना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपडेट रहेंगे न्यूज़ से तो आपको कभी भी लॉस नहीं होगा और आपका portfolio हमेशा ग्रीन में रहेगा और आप हमेशा पॉजिटिव में रहेंगे। So friend, thank you so much for your support.